Hello everyone, this is Prem Sodhani और आज हम बात करने वाले हैं इस आर्टिकल में that is abortion laws in India. ये हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं? Because of one judgement that is Roe versus Wade judgement of 1973, जिसमें अमेरिका की वुमेन के पास ये राइट था कि वो अबॉर्शन करा सकती हैं और ये अबॉर्शन की जो लिमिट थी, गेस्टेशन पीरियड जो था, that was 24 to 28 week का। यानी अगर इस बीच इनकी प्रेगनेंसी 24 से 28 वीक की है तो उनके पास अबॉर्शन का राइट था, जिसको अभी एक जजमेंट के थ्रू पलट दिया गया है। That is a major setback for the America. And इसके चलते हुए इंडिया के अंदर क्या अबॉर्शन राइट्स हैं वो हम अभी बात करेंगे। ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करें टाइमलाइन की, तो ये आर्टिकल में आप देखेंगे 1960s में इंडिया में अबॉर्शंस बहुत ज़्यादा होने लगे। ठीक है, और इसको शांति देने के लिए एक कमेटी बनाई गई, that is Shantilal Shah committee. Shantilal Shah committee. अब इसका काम क्या था कमेटी का? इसका काम था रिकमेंड करना कि क्या अबॉर्शन जो है उसके लीगलाइजेशन पे काम किया जा सकता है, या फिर यूं कहें कि अबॉर्शन का जो राइट है क्या उसे लीगल राइट बनाया जा सकता है। इसके बाद आपके कंट्री में आता है that is MTP of 1971, that is Medical Termination of Pregnancy Act of 1971। इससे पहले आपको एक आईपीसी के दो प्रोविज़न अगर मैं बताऊं तो आईपीसी का एक प्रोविज़न है that is section 312 और एक सेक्शन है 313। यहाँ पे अगर आप देखेंगे that is section 312, इसमें है कि अगर कोई व्यक्ति voluntarily causes a women with child to miscarry, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति, यानी कि हम कह सकते हैं डॉक्टर है, अगर वो डॉक्टर विमेन को मिसकैरी कराने में हेल्प करता है तो वो पनिशमेंट को अट्रैक्ट करेगा। यानी कि इस केस के तहत अगर आप मिसकैरीज ऑफ चिल्ड्रन करते हैं तो ना सिर्फ डॉक्टर एंड वो लेडी भी या फिर कोई अन्य व्यक्ति जो हेल्प कर रहा है, चाहे वो डॉक्टर हो चाहे कोई अन्य व्यक्ति हो, उसको भी इम्प्रिजनमेंट होगी। इसके साथ ही जो सेक्शन 313 है उसमें यह भी था कि विमेन की कंसेंट के बिना अगर ऐसा होता है तो भी इम्प्रिजनमेंट होगा, लाइफ टर्म भी हो सकता है और 10 ईयर्स का भी हो सकता है। ठीक है, तो ये दोनों प्रोविज़न थे। अब इन दोनों प्रोविजंस के हट के ये MTP act बनाया गया, जो एक तरह से एक्सेप्शन है ऑन this IPC. अब इस MTP of 1971 में अबॉर्शन जो है वो कराया जा सकता है टिल 20 वीक्स, ठीक है, अंडर स्पेशल सर्कमस्टांसेस। क्या है ये स्पेशल सर्कमस्टांसेस, ये हम बात करेंगे। लेकिन अभी हम ये बात करते हैं कि ये जब एक्ट आया है 1971 वाला, इसके बाद इसमें एक अमेंडमेंट लाया गया इन 2021। इन दोनों को अगर हम कंपेयर करें 1971 एंड 2021, तो दोनों में थोड़ा सा कंपैरिजन करते हैं। यहाँ पे 20 वीक तक का जो फीटस था उसको अबॉर्ट कर सकते हैं, ये यहाँ पे बढ़ा के 24 वीक कर दिया गया। ठीक है, दूसरा, यहाँ पे अगर आपको 12 वीक तक करना था तो एक डॉक्टर की परमिशन चाहिए होगी, एंड 12 से 20 वीक का अगर आपको अबॉर्ट करना हो तो दो डॉक्टर की परमिशन चाहिए होगी। यहाँ पे 2021 में 20 वीक्स तक एक ही डॉक्टर एंड 20 to 24 में दो डॉक्टर। अगर 24 से ऊपर है तो फिर आपको 4 डॉक्टर का बोर्ड होगा, उससे परमिशन लेनी पड़ेगी। ठीक है, तो ये एक्ट आप समझिए 2021 वाला। अब इसमें अगर हम बात करें कि कौन अबॉर्शन करा सकते हैं, तो इसमें देखिए ये जो एक्ट था ये यही बताता कि when to abort, who can abort, why to abort, है ना, एंड वेयर टू अबॉर्ट। ठीक है, कौन करा सकता है, ठीक है, कहाँ करा सकता है, कैसे करा सकता है, कंडीशंस क्या है। अब इसी की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो हमने समझा 1960 का टाइम था, शांति लाल शाह कमेटी बनी, फिर MTP act आया और इस MTP act के तहत ही हमारे मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी होती है। अब इसमें एक टाइमलाइन समझते हैं। ये टाइमलाइन देखिए, अगर 20 वीक तक की प्रेगनेंसी है तो वहाँ पे एक ही डॉक्टर की परमिशन चाहिए होगी। 20 वीक से 24 वीक तक दो डॉक्टर की परमिशन, 24 वीक से अगर ऊपर है तो 4 डॉक्टर की परमिशन चाहिए होगी। I hope ये टाइमलाइन आपको समझ में आ रही है। अब जब आपके 20 वीक तक है तो वहाँ पे कुछ कंडीशन है। पहली कंडीशन है कि विमेन की लाइफ इन डेंजर हो, या फिर विमेन की हेल्थ, चाहे वो फिजिकल हेल्थ या मेंटल हेल्थ दोनों अफेक्ट होती हों, मेजरली अफेक्ट होती हों, या फिर जो चाइल्ड है वो एबनॉर्मल है। इन तीनों ही कंडीशन में 20 वीक तक के फीटस को अबॉर्ट किया जा सकता है with the permission of one doctor. अगर 20 वीक से बड़ा है फीटस और 24 वीक के बीच में है, 20 to 24 week, तो उस केस में दो डॉक्टर की परमिशन होगी और ये बहुत ही स्पेशल केसेस में ही अबॉर्ट किया जा सकता है। जैसे कि विमेन जो है वो सेक्सुअल असोल्ट की विक्टिम हो, या फिर रेप की विक्टिम हो, या फिर विमेन जो है वो माइनर है, एज कम है, या फिर marital status of women change हो जाता है, यानी कि या तो वो विडो हो जाती है या फिर उसकी कहीं और शादी हो जाती है या डाइवोर्स हो जाता है। ठीक है, तो इस केस में डाइवोर्स होने पे या विडो होने पे उसका जो फीटस है 20 to 24 week भी है तो उसको अबॉर्ट कराने की परमिशन उसे दी जा सकती है। फिर इसके बाद फीटल जो है वो मेलफॉर्मेशन हो रहा है, जिसके चलते जो होने वाला चिल्ड्रन है या चाइल्ड है उसकी हेल्थ पे सीवियर इम्पैक्ट पड़ेगा, तो इस केस में भी उसे अबॉर्ट किया जा सकता है। लास्ट कंडीशन है that is humanitarian settings में अगर प्रेगनेंसी कैरी करते हैं, यानी कि अगर मान लीजिए कोई डिजास्टर आ गया तो वहाँ पे डिजास्टर रिलीफ कैंप लगा हुआ है और इस कैंप में यदि कोई विमेन प्रेग्नेंट हो जाती है तो इस केस में भी 20 to 24 week के फीटस को अबॉर्ट किया जा सकता है। ठीक है, तो ये कंडीशन है, I hope आपको ध्यान रहेंगी। सेक्सुअल असॉल्ट हो, माइनर, मैरिटल स्टेटस चेंज हो जाती है, फीटल मैलफॉर्मेशन या फिर ह्यूमैनिटेरियन सेटिंग्स।
अगर 24 वीक से ऊपर है तो 4 डॉक्टर का बोर्ड बनेगा हर स्टेट में अंडर MTP act, ठीक है, और वो बोर्ड इसको परमिट करेगा। और ये एक केस में होता है जब फीटस जो है बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल होता है, उसके सर्वाइवल के चांसेस नहीं होते हैं, या फिर ये विमेन या खुद चाइल्ड की जो लाइफ है उसके ऊपर थ्रेट कोज करेगा, तो फीटल एबनॉर्मेलिटी के केस में यहाँ पे परमिशन आपको मिल सकती है। यदि यहाँ पे परमिशन नहीं मिलती है तो आपके पास एक रास्ता बचता है, that is court. Court के पास आप जा सकते हैं और कोर्ट ने रिसेंटली कलकत्ता हाई कोर्ट ने 34 वीक के फीटस को अबॉर्ट कराने की परमिशन दी थी, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। अगर कोर्ट के पास जाते हैं तो कोर्ट का जो व्यू है वो विमेन के फेवर में है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू सम डेटा, अगर कोविड से पहले की बात करें तो लगभग 500 केसेस ऐसे कोर्ट के पास थे जिसमें विमेन जो है वो मेडिकल टर्मिनेशन चाहती थी of foetus greater than 24 week. And इसमें कोर्ट जो है वो हमेशा रिकॉग्नाइज करता है कि women has a right over her body, उन्हें पूरा ये अधिकार है right to decide whether they want to carry this pregnancy और नॉट, ठीक है, यस और नो जो है ऑफ प्रेगनेंसी वो उनका राइट है, and this right is non negotiable, यानी कि ये एक एब्सोल्यूट राइट है विमेन के पास और इसमें कोई भी नेगोशिएशन नहीं हो सकता। उसके साथ ही साथ एक और केस अगर आपको समझना है, that is Puttaswamy judgement of 2017, ठीक है। इसमें कोर्ट ने कहा था राइट टू प्राइवेसी जो है वो फंडामेंटल राइट है ऑफ एवरी इंडिविजुअल, और इसी जजमेंट में ये भी कहा गया कि right to carry a pregnancy या फिर जो प्रेगनेंसी है उसको रखना है या नहीं रखना है, ये भी राइट टू प्राइवेसी का ही पार्ट है फॉर वुमेन, या फिर यूं कह दें कि आर्टिकल 21 का पार्ट हो जाता है कि प्रेगनेंसी को कैरी करना है या नहीं करना है, ठीक है। तो इससे समझ में आया आपको कि ये वुमेन का एक तरह से फंडामेंटल राइट है। लेकिन यहीं पे आप देखेंगे MTP जो एक्ट है, MTP act जो है वो एबॉर्शन करने की परमिट तो देता है, लेकिन आपको परमिशन लेनी पड़ती है, विमेन को परमिशन लेनी पड़ती है। तो उसकी ये जो चॉइस थी, ये जो फंडामेंटल राइट था, एक तरह से ये वॉयलेट करता है आपका MTP act of 1971, यानी विमेन का खुद की बॉडी के ऊपर कंट्रोल नहीं है, and that is something which is the first criticism of this act, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। उसके साथ साथ ये जो एक्ट है ना, ये एबॉर्शन की परमिशन तो देता है, बट वो अबॉर्शन कराएगा सम डॉक्टर, स्पेशलिस्ट डॉक्टर, और ये स्पेशलिस्ट कौन होंगे? या तो गायनाकोलॉजिस्ट होगा, गायनाकोलॉजिस्ट, या फिर ऑब्स्टेट्रिक्स, ठीक है, ऑब्स्टेट्रिक्स, ठीक है। अब ये दोनों ही according to ministry of health Ministry of Health and Family report of 2019-20, उसमें कहा गया कि रूरल सेटिंग्स में ये दोनों तरह के जो स्पेशलिस्ट हैं उनकी शॉर्टेज है, और ये शॉर्टेज छोटी मोटी नहीं है, 70% शॉर्टेज है। जिसके चलते क्या होगा, जो विमेन है वो कहाँ जाएंगी, तो वो जाएंगी इलिसिट आपके अबॉर्शन की तरफ, ठीक है, क्योंकि वो एक्सपर्ट से ही कराना था, एक्सपर्ट है नहीं, तो इलिसिट अबॉर्शन बढ़ता है, जिसके चलते आपका मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट भी बढ़ता है, ठीक है। तो ये भी एक तरह से इसका क्रिटिसिज्म है इस एक्ट का। इस एक्ट में एक और खास बात थी जो आप ध्यान रख सकते हैं, that is, let me erase some of the page, कि अगर कोई विमेन की लाइफ पे थ्रेट आ जाती है because of the pregnancy, ठीक है, तो उस केस में एक ही डॉक्टर की परमिशन से तुरंत अबॉर्शन किया जा सकता है, तो that is exception. तो एक्सेप्शन क्या है कि यदि विमेन की लाइफ जो है उसके ऊपर थ्रेट आ जाता है because of this pregnancy, तो इवन वन मेडिकल प्रैक्टिशनर जो है वो भी अबॉर्शन करा सकता है। दूसरा एक कंडीशन आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि कंसेंट ऑफ विमेन जो है वो बहुत नेसेसरी होती है। अगर ये माइनर के केस में अबॉर्शन किया जा रहा है जिसकी एज कम है, तो फिर उसकी गार्डियन की परमिशन जो है वो बहुत ज़रूरी होनी होती है, ठीक है। तो ये पूरा एक्ट था जो हमारे यहाँ पे है। इसके साथ ही एक मैं आपको डेटा अगर बताऊं तो अकॉर्डिंग टू लैंसेट 2018 में लैंसेट की स्टडी थी, वो कहती है कि इंडिया में 15 मिलियन अबॉर्शन हुए हैं इन 2015। तो आप देख लीजिए कितने ज़्यादा अबॉर्शन होते हैं। अगर इस अबॉर्शन में इलिसिट अबॉर्शंस बहुत ज़्यादा होंगे तो आप सोचिए एमएमआर कैसे डाउन होगी, ठीक है। तो एमएमआर को डाउन करने के लिए हमारे पास ये ज़रूरी है कि हम जो अबॉर्शंस हैं उसके लिए प्रॉपर गाइडलाइंस जो हमारी बनी हुई हैं उनको इम्प्लीमेंट करें और इस तरह का जो शॉर्टेज है ऑफ the specialist उसको कम करें। Thank you very much for watching this lecture. मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.